Hello friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर braces आप लगवा रहे हैं तो 5 बातों की जो आपके साथ हो सकती है और आपको ध्यान रखना है, जो कॉमन है। तो कुछ बातें जो होती हैं braces लगाने के बाद और कुछ जो आपको ध्यान में रखनी है, कैसे आप अवॉइड कर सकते हैं, कैसे आप अच्छे से braces को रख सकते हैं। जो आपकी braces की जर्नी है उसके समय में आपको पता होनी चाहिए। चलिए शुरू करेंगे। अगर चैनल में नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए नोटिफिकेशंस के लिए। मैं हूं Dr. Harishankar Soni और आप देख रहे हैं Easy Dentistry. तो फर्स्ट थिंग है, अगर braces आपने लगवाए हुए हैं, अभी आपको लगे हुए हैं, तो रैशेस आपको हो सकते हैं, रेडनेस आपको दिखेगी और अल्सरेशन हो सकता है आपको। जो आपके लिप्स हैं उसके पीछे, जो आपके लिप्स हैं उसके पीछे साइड रेडनेस होती है और अल्सर्स नोटिस करते हैं ज़्यादातर पेशेंट जब नए braces लगते हैं, नए वायर्स लगते हैं, इनसे थोड़ा सा छिलने का प्रॉब्लम होता है। तो ये कॉमन है, ये स्टार्टिंग डेज में आपको हो सकता है। आपको ऐसा नहीं सोचना है कि ये braces से हमेशा होता रहेगा, स्टार्टिंग में होता है। अगर ज़्यादा आपको हो रहा है तो इसके लिए आपको जो जेल वगैरह दिया गया है वो आपको लगाना है आपके चीक्स, आपके सॉरी लिप्स में अंदर की तरफ से। और एक बात आपको ध्यान रखनी है, अगर braces कहीं पर आपको चुभ रहे हैं तो डेंटल वैक्स आप लगा सकते हैं। डॉक्टर से आप बोलेंगे तो आपको डेंटल वैक्स देंगे, जो मोम होता है, थोड़ा सा आप उसको लेके braces के ऊपर जहाँ पे चुभ रहे हैं या wire निकल रहे हैं वहाँ पे अप्लाई कर लीजिए। या फिर आप कहीं बाहर हैं, आपके पास वैक्स भी नहीं है और इमरजेंसी में अगर आपको चुभ रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, जो हमारा च्युइंगम होता है, एक च्युइंगम लीजिए, उसको अच्छे से चबा लीजिए, च्युइंगम को थोड़ा सा स्प्रेड करके आप लगा सकते हैं जहाँ पर चुभ रहा है, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, स्मूथ वो हो जाएगा। सेकेंड थिंग है पेन। जब आपको braces लगते हैं और उनको एक्टिवेट करते हैं, जो वायर्स हैं उनको एक्टिवेट करते हैं दांतों को मूव करने के लिए, उस समय आपको पेन होता है, दर्द होता है 2 से 3 दिन के लिए। ऐसा नहीं है कि ये कंटिन्यू रहेगा, 2 से 3 दिन के लिए आपको पेन होता है जब एक्टिवेट रहते हैं दांतों को, जब मूवमेंट देते हैं। तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी दर्द नहीं होता है braces में। जब भी वायर्स को एक्टिवेट करेंगे आपको 2-3 दिन के लिए दर्द होगा, फिर उसी पोजीशन में होल्ड करके रखते हैं वायर्स, उस समय फिर आपको पेन नहीं होगा। तो ऐसे समय के लिए अगर बहुत ज़्यादा आपको पेन हो रहा है तो पेन किलर एनाल्जेसिक्स आपको रखनी है, आपके डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करेंगे। हमेशा आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी पेन किलर की, लेकिन इमरजेंसी के लिए आपको रखना है। आपको ये पता होना चाहिए कि braces में एक्टिवेट करते समय 1-2 दिन के लिए पेन होगा। थर्ड है क्लीनिंग। braces के समय में आपको क्लीनिंग प्रॉपरली रखनी है, braces की और टूथ की भी। braces की क्लीनिंग के लिए आप जो बीच में लगते हैं, जो हमारे वायर्स हैं braces से बीच में लगते हैं, तो ऊपर की तरफ से आपको ब्रश करना है, नीचे की तरफ से ब्रश करना है। और ऑर्थो ब्रशेस आते हैं जो ब्रेसेस के बीच में क्लीन करने के लिए होते हैं, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। ऑर्थो ब्रेसेस दांतों को बीच से साफ़ करने के लिए, फ्लॉस और ऑर्थो ब्रेसेस। फोर्थ है हार्ड फूड आपको अवॉइड करना है। जो कड़ी चीज़ें हैं वो आपको अवॉइड करना है, स्पेशली स्टार्टिंग के डेज़ में। जब आपको ब्रेसेस लगे हुए हैं तो कुछ समय के लिए हार्ड आपको नहीं खाना है। आगे तक भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि लंबा होता है ट्रीटमेंट, 1 साल 2 साल, किसी का इससे ज़्यादा भी चलता है। तो स्टार्टिंग में तो बिल्कुल भी हार्ड आपको नहीं खाना है, धीरे धीरे आपको हैबिट हो जाएगी। जो हार्ड फूड है अगर आप कुछ खाते हैं तो जो ब्रेसेस है, ब्रैकेट है, वो निकलने के चांसेस होते हैं। इनकेस अगर निकल जाए तो आपको उसको संभाल के रखना है, वापस से उसको लगा दिया जाता है, फेंकना उसको नहीं है जो ब्रैकेट होता है। तो हार्ड फूड आपको थोड़ा अवॉइड करना है, नहीं तो ब्रैकेट निकलने के चांसेस होते हैं। फिफ्थ और सबसे ज़रूरी बात जो आपको ध्यान में रखनी है, ब्रेसेस के समय पूरी जो आपकी ब्रेसेस की जर्नी है, इस समय आपको गम्स का, मसूड़ों का बहुत ध्यान रखना है। अच्छे से क्लीनिंग नहीं होने के कारण, ब्रशिंग नहीं होने के कारण जो गम्स है उनमें प्रॉब्लम होने लगती है। जिंजिवाइटिस का प्रॉब्लम, गम इन्फ्लामेशन जिसको हम बोलते हैं, मसूड़ों में सूजन और ब्लीडिंग का प्रॉब्लम शुरू होता है। ज़्यादातर केसेस में ब्रेसेस के पेशेंट बताते हैं कि हमें ब्लीडिंग हो रहा है, गम से प्लाक बन रहा है, क्लीनिंग नहीं हो पा रही। तो गम्स का आपको ध्यान रखना है। ज़रूरत होती है अगर तो आपको क्लीनिंग करा लेना है, मशीन से क्लीन आप करा सकते हैं, अल्ट्रासोनिक मशीन से, डॉक्टर से क्लीनिंग आपको करा लेनी है गम्स की, टूथ की। और जो वार्म सलाइन गार्गल हम करते हैं, नमक वाले पानी से हम जो कुल्ले करते हैं हल्के गर्म पानी से, वो आपको करते रहना है। आप कम से कम दिन में एक बार कर सकते हैं, इससे गम्स आपके हेल्दी रहते हैं। गम्स की आपको स्पेशली केयर करनी है ब्रेसेस के समय। तो ये 5 बातें जो ब्रेसेस के समय आपको ध्यान में रखनी है, आपको पता होनी चाहिए कैसा होता है और कैसे आपको केयर करनी है। और जो क्लीनिंग की मैं बात कर रहा था उसमें आप फ्लॉसर, वाटर फ्लॉसर एक आता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं ब्रेसेस को क्लीन करने के लिए। चलिए इस वीडियो में इतना ही। होपफुली आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर अच्छा लगा तो आपको लाइक करना है और कुछ पूछना चाहते हैं और वीडियोस देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.